Welcome to next exam. आज है 1 मार्च 2023 और 1 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। विज्ञान से होने वाले लाभों के प्रति समाज में जागरूकता लाने और वैज्ञानिक सोच पैदा करने के उद्देश्य से हर साल 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 1 फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड का स्थापना दिवस मनाया गया। 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया। अब यहां कंफ्यूज मत होना, फरवरी में 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है और यहां पे आप ध्यान से देखो, 15 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस मनाया जाता है। ये है अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस और ये है विश्व कैंसर दिवस। यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस और 15 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 4 फरवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस भी मनाया गया। 7 फरवरी को सेफर इंटरनेट डे मनाया गया। 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया गया। 11 फरवरी को विश्व यूनानी दिवस और विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 12 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय डार्विन दिवस मनाया गया। 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया गया। 15 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस मनाया गया। मैं फिर बोल रहा हूं, यहां पे कंफ्यूज मत होना। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है और 15 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस मनाया जाता है। 17 फरवरी को वैश्विक पर्यटन लचीलापन दिवस मनाया जाता है। 19 फरवरी को छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती मनाई गई और 8वां मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस भी 19 फरवरी को मनाया गया। 20 फरवरी को पराक्रम दिवस मनाया गया और विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया गया। 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया।
22 फरवरी को विश्व चिंतन दिवस और विश्व स्काउट दिवस मनाया गया। 24 फरवरी को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया गया। 27 फरवरी को विश्व एनजीओ दिवस मनाया गया और मराठी भाषा गौरव दिवस भी मनाया गया। तो फरवरी मंथ में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए। पूरे फरवरी मंथ के इंपॉर्टेंट डे यहाँ पे लिखे हुए हैं, इनको आप रिवाइज कर लीजिए और जहाँ जहाँ आपको कंफ्यूजन हो सकता है उनको आप स्पेशली नोट करिए। इस तरह से ये इंपॉर्टेंट डे आपको याद हो जाएँगे। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी कौन बनी है? तो शबनम इस्माइल, ये महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सबसे अधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी बनी है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इन्होंने 32 मैचों में 43 विकेट लेकर ये रिकॉर्ड बनाया है और इन्होंने एक और रिकॉर्ड बनाया है। अच्छा, पहले आप इनको इमेज में देखिए, ये हैं साउथ अफ्रीका की महिला क्रिकेटर शबनम इस्माइल और इन्होंने एक और कौन सा रिकॉर्ड बनाया है? इन्होंने सबसे तेज गेंद फेंकने का रिकॉर्ड बनाया है। सबसे तेज गेंद फेंकने वाली महिला क्रिकेटर बन गई हैं शबनम इस्माइल। सबसे तेज फेंकी है तो कितनी? 80 मील पर आवर, 80 मील पर आवर यानी कि 128 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से इन्होंने गेंद को फेंक कर सबसे तेज गेंद फेंकने वाली महिला क्रिकेटर का रिकॉर्ड भी बनाया है। तो इनका नाम आप याद रखिए, शबनम इस्माइल, ये साउथ अफ्रीका की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएनएस सुकन्या आधिकारिक दौरे पर किस देश के पोर्ट पर पहुंचा है? तो आईएनएस सुकन्या ये अभी श्रीलंका के कोलंबो पोर्ट पर पहुंचा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। 106 चालक दल के सदस्यों के साथ ये 101 मीटर लंबा अपतटीय गश्ती पोत श्रीलंका के कोलंबो पोर्ट पर पहुंचा है। अब श्रीलंका तो ये है मैप पे श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और Sri Jayewardenepura Kotte. Colombo commercial capital है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। अभी दिवंगत सीडीएस जनरल बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई है। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की हैं।
2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। श्रीलंका के उपन्यासकार सेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है। चीन को पछाड़कर भारत श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है और महावेली गंगा श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है। अच्छा, एक बार फिर आप श्रीलंका को मैप में देखो, इस मैप को आप ध्यान से देखो, इंडिया और श्रीलंका के बीच में पाक की खाड़ी है, इसे पाक स्ट्रेट कहते हैं और शुद्ध हिंदी में इसे पाक जल डमरू मंडल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने अपना नया लोगो अपडेट किया है? तो नोकिया ने 30 से अधिक साल के बाद अपना नया लोगो अपडेट किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अभी तक आपने देखा था नोकिया का लोगो ब्लू कलर का होता था और उस पर कनेक्टिंग पीपल लिखा रहता था, दो हाथ कनेक्ट होते हुए रहते थे, कनेक्टिंग पीपल लिखा रहता था और हमेशा लोगो ब्लू कलर में रहता था। लेकिन अब नोकिया ने अपना नया लोगो अपडेट कर दिया है। यह है नोकिया का नया लोगो। इसमें एक स्पेसिफिक चीज ये है कि इसमें अब कोई भी स्पेसिफिक कलर नहीं रहेगा, जब जैसी सिचुएशन रहेगी उस तरह का कलर यूज किया जाएगा। अभी तक क्या होता था, सिर्फ ब्लू कलर में लिखा जाता था, अब किसी भी कलर में लिखा जा सकता है, जब जैसी सिचुएशन होगी वैसे कलर में ये लोगो लिखा जाएगा। तो नोकिया ने अपना नया लोगो अपडेट कर दिया है। अच्छा, नोकिया ये फिनलैंड की कंपनी है। नोकिया की स्थापना कब हुई थी? 1865 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? एस्पू, फिनलैंड में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? पेक्का लुंडमार्क। कौन है? पेक्का लुंडमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कतर ओपन टेनिस 2023 का टाइटल किस खिलाड़ी ने जीता है? तो अभी डेनियल मेदवेदेव ने एंडी मरे को हराकर कतर ओपन टेनिस 2023 का टाइटल जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है डेनियल मेदवेदेव। अब टेनिस की बात है तो अभी कार्लोस अल्कराज ने 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब जीता। कार्लोस अल्कराज सबसे कम उम्र के विश्व नंबर वन एटीपी खिलाड़ी भी बने। नोवाक जोकोविच ने छठा एटीपी फाइनल्स खिताब जीता। आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय शरत कमल बने हैं और स्विट्जरलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर पहला बिली जीन किंग कप जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश का एचएमआई समूह उत्तर प्रदेश में बहत्तर सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगा? तो एचएमआई यानी कि होटल मैनेजमेंट इंटरनेशनल, ये एक ग्रुप है और ये उत्तर प्रदेश में बहत्तर सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगा। तो ये किस देश का समूह है? एचएमआई, ये जापान का एक ग्रुप है और ये अब उत्तर प्रदेश में बहत्तर सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये उत्तर प्रदेश में अपनी तेईस नई प्रॉपर्टीज खोलेगा।
अब जापान तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Fumio Kishida. भारत और जापान के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास धर्म गार्जियन हुआ है। भारत जापान को पीछे छोड़कर वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना है। भारत और जापान के बीच संयुक्त अभ्यास वेर गार्जियन 2023 भी संपन्न हुआ है और मालाबार एक्साइज 2022 जापान में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पूर्वोत्तर में पहले संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का अनावरण किया? तो असम के चीफ मिनिस्टर हिमंता बिस्वा शर्मा ने पूर्वोत्तर के पहले संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब असम तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के नए गवर्नर कौन बने हैं? गुलाब चंद कटारिया। अच्छा, असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया। असम सरकार ने मटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी। और पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन असम के सिलचर में किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत भी की है। अच्छा, असम में कट्टी बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर ये लोक नृत्य फेमस हैं। असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा और रायमोना। काजीरंगा नेशनल पार्क ये इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है और ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में आयोजित होने वाले अभ्यास कोबरा बारियर में इंडियन एयरफोर्स भाग लेगी? तो अभ्यास कोबरा बारियर ये ब्रिटेन में होगा और इसमें इंडियन एयरफोर्स पार्टिसिपेट करेगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। 145 वायु योद्धाओं वाली एक टुकड़ी इस अभ्यास में पार्टिसिपेट करेगी। अब ये ब्रिटेन में होगा तो ब्रिटेन यानी कि यूके, तो ये है मैप में यूके। यूके की कैपिटल क्या है? लंदन। यूके की करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। और यूके के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? ऋषि सुनक। अभी पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को यूके के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया। जागृति यादव एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी है। यूके ने अमीरों के लिए कर में कटौती के प्रस्ताव को रद्द कर दिया है। लंदन में दादाभाई नौरोजी के घर को ब्लू प्लैक सम्मान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Spanish para badminton international tournament में किस खिलाड़ी ने मेंस सिंगल्स इवेंट में सिल्वर मेडल जीता है? तो ये प्रमोद भगत ने जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं प्रमोद भगत और इन्होंने Spanish para badminton international tournament में मेन सिंगल्स इवेंट में सिल्वर मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने किस देश की सीमा के पास 3.9 अरब डॉलर की पन बिजली परियोजना को मंजूरी दी? तो अभी भारत सरकार ने चीन की सीमा के पास 3.9 अरब डॉलर की पन बिजली परियोजना को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये परियोजना 3.9 अरब डॉलर की है और इसका नाम क्या है? दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना। अब चीन के बॉर्डर पर इसको मंजूरी दी गई तो ये है मैप में चीन। चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चीन के प्रेजेंट टाइम पर प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अभी चीन ने संचार उपग्रह जोंगजिंग 26 का प्रक्षेपण किया। चीन ने अमेरिका में अपने दूत चिन गांग को नया विदेश मंत्री बनाया। वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चीन टॉप पर रहा है और चीन ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नासा ने किस महिला को पहली बार एजेंसी की विज्ञान प्रमुख के रूप में नियुक्त किया? तो अभी नासा ने निकोला फॉक्स को एजेंसी की विज्ञान प्रमुख के रूप में नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है निकोला फॉक्स और इनको नासा ने पहली बार एजेंसी की विज्ञान प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है। अब नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, ये अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। जैसे इंडिया की स्पेस एजेंसी क्या है? इसरो। जापान की क्या है? जाक्सा। चाइना की क्या है? सीएनएसए। ये अलग अलग देशों की स्पेस एजेंसी है, इनके नाम आप याद रखिए। नासा की स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Bill Nelson. अच्छा, अभी डायरेक्टर जनरल क्वालिटी एश्योरेंस का पदभार आर एस रेन ने संभाला। संयुक्त राष्ट्र ने अफसान खान को कुपोषण समाप्त करने के अभियान हेतु प्रमुख पद पर नियुक्त किया है। भारतीय टेलीफोन उद्योग के नए सीएमडी राजेश राय नियुक्त हुए हैं और भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल के रूप में राजीव रघुवंशी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार जीता? तो अभी लियोनल मेसी ने 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार जीता। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं लियोनल मेसी। अच्छा, अभी एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब सज्जन जिंदल ने जीता। यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मर्केल को सम्मानित किया गया। राखी कपूर ने नाउ यू ब्रीथ के लिए गोल्डन बुक्स अवार्ड 2023 जीता। म्यूजिक कंपोजर रिकी केज ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड 2023 जीता और अंबिका सुतन मंगड़ ने उड़क्कुझल पुरस्कार जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में शिवमोग्गा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? तो कर्नाटक में प्रधानमंत्री मोदी ने शिवमोग्गा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह है शिवमोग्गा हवाई अड्डा। इसको कमल के आकार में बनाया गया है और 450 करोड़ रुपए की लागत से ये बना है। अब ये कर्नाटक में है तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने अमृत नगरोत्थान योजना की घोषणा की। ये बेंगलुरु शहर के संपूर्ण डेवलपमेंट के लिए की गई है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं। कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया। आधुनिक सिंचाई प्रणाली वाली नारायणपुर लेफ्ट नहर बैंक नहर का उद्घाटन कर्नाटक में किया गया और केंद्र ने कर्नाटक में कलासा बंडूरी परियोजना को मंजूरी दी है। कर्नाटक के दो डांस फेमस हैं, यक्षगढ़ और डोलू कुनीता। कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुदरेमुखा नेशनल पार्क। ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पेप्सी ने कैसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो पेप्सी ने अभी रणवीर सिंह को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये है रणवीर सिंह और इनको अब पेप्सी ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बना दिया है। अच्छा, कई बार आपको मैंने बताया कि ये कंपनियाँ अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाती ही क्यों हैं? तो कंपनियाँ अपने मेनली एडवर्टाइजमेंट के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाती हैं और ये ऐसे व्यक्ति को ब्रांड एम्बेसडर बनाती हैं जिसकी पब्लिक रीच ज़्यादा होती है। जनरली आपने देखा होगा सेलिब्रिटीज़ को कंपनी अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाती हैं क्योंकि सेलिब्रिटीज़ की डायरेक्ट लोगों तक पहुँच होती है। वो जिस चीज़ को यूज करेंगे पब्लिक भी उसी चीज़ से इन्फ्लुएंस होती है और उसको यूज करती है, इसलिए कंपनियाँ सेलिब्रिटीज़ को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाती हैं। अच्छा, अभी यूनिसेफ इंडिया के बाल अधिकारों के एम्बेसडर आयुष्मान खुराना बने हैं। मिंत्रा ने रणबीर कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया। प्यूमा इंडिया ने हरमनप्रीत कौर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया और राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने निगत जरीन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने कहा ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया? तो अभी हैदराबाद में केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री हैं पुरुषोत्तम रूपाला। इन्होंने ही हैदराबाद में ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में जारी 2023 अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? तो इस बार के अंतर्राष्ट्रीय इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज इंडेक्स में यूएसए टॉप पर रहा, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने छठी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.